Hello everyone, welcome to Plant Academy. So इस वीडियो में जो कल रेस्ट ऑफ द क्वेश्चंस जो बच गए थे lucent ऑब्जेक्टिव के, जो हम लोग कल पढ़े थे harappa sanskritithy, तो कल हम लोगों ने 40 क्वेश्चंस डिस्कस किया था। बाकी के जो रेस्ट क्वेश्चन है उसको अभी डिस्कस करेंगे। तो विदाउट वेस्टिंग टाइम हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। जिन लोगों ने पहले वीडियो नहीं देखा है तो 41 से आप मत देखिएगा, सेट 1 से देखिएगा, ठीक है। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। हड़प्पा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रणाली का पता चलता है। तो उन्नत जल प्रद-, प्रबंधन प्रणाली का किस क्षेत्र से पता चलता है? धौलावीरा में, लोथल में, कालीबंगन में या आलमगीरपुर में? तो कहाँ से पता चलता है? धौलावीरा में, ठीक है। तो धौलावीरा में जल प्रबंधन की जो प्रणाली थी harappa sanskritity की, वो काफ़ी उन्नत किस्म की थी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 42, हड़प्पा के मिट्टी के बर्तनों पर सामान्यतः किस रंग का उपयोग हुआ था? ठीक है, तो हम लोग जब पढ़ रहे थे तो देखे थे कि हड़प्पा में बर्तन तो बनाए जाते थे, तो मिट्टी के जो बर्तन होते थे उनमें किस रंग का उपयोग किया जाता था? लाल, नीला, हरा, पांडु या नीला? तो किस रंग का उपयोग किया जाता? लाल रंग का, यानी कि लाल रंग के मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे। सिंधु सभ्यता निम्नलिखित में से किस युग में पड़ता है? ऐतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल, उत्तर प्रागैतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल। तो किस युग में पड़ता है? आदि ऐतिहासिक यानी प्रोटो हिस्टोरिकल पीरियड में। ओके, सिंधु घाटी सभ्यता की विकसित अवस्था में निम्नलिखित में से किस स्थल से घरों में कुएं के अवशेष मिले हैं? तो कुछ कुछ घर थे जिनमें कुएं भी मिले, ठीक है। ऐसे तो प्रत्येक घर में हम लोगों ने देखा था कि आंगन और, अ, वगैरह हर एक घर में थे। तो इन्हें पूछा है कुएं के अवशेष कहाँ से मिले? हड़प्पा में, कालीबंगा, लोथल या मोहनजोदड़ो? तो कहाँ से मिले? हड़प्पा में से, ठीक है। सिंधु घाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतीय का नाम जुड़ा है वे कौन थे? तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, दयाराम साहनी एवं राखालाल दास बनर्जी। इन दोनों ही जो भारत थे जिन्होंने सिंधु घाटी सभ्यता की खोज की। रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी है, रंगपुर जहाँ हड़प्पा की समकालीन सभ्यता थी वो कहाँ है अभी प्रेजेंट टाइम में? पंजाब में, उत्तर प्रदेश में, सौराष्ट्र में या राजस्थान में? तो कहाँ है? सौराष्ट्र में। ओके, हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी थे, ठीक है। हड़प्पा एवं मोहनजोदड़ो की पुरातात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे? तो इसका सही उत्तर है option B, sir John Marshall. Okay, निम्न में से किस पशु की आकृति, एक सेकेंड, निम्न में से किस पशु की आकृति जो मुहर पर मिली है जिसे ज्ञात होता है कि सिंधु घाटी एवं मेसोपोटामिया की सभ्यताओं के मध्य व्यापारिक संबंध थे? ठीक है, तो कौन सा इसमें सही है? ऑप्शन सी, ठीक है, यानी कि बैल। सिंधु घाटी के लोग विश्वास करते थे आत्मा और ब्रह्मा में, कर्मकांड में, यज्ञ प्रणाली में या मातृशक्ति में। तो देखिए थे मातृतात्विक था वहाँ का सभ्यता, तो इसलिए ऑप्शन डी इज़ राइट, यानी कि सिंधु घाटी के लोग किस पे विश्वास करते थे? मातृशक्ति में, इसलिए वो नदी की भी पूजा करते थे, ज़मीन की भी, धरती की भी पूजा करते थे। ओके, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी, निम्नलिखित में से कौन सा सिंधु स्थल समुद्र तट पर स्थित नहीं था? सुरकोटदा, लोथल, बालाकोट या कोट दीजी? तो कौन से समुद्र के तल के पास नहीं था? तो यह कोट दीजी, बाकी सब समुद्र तट के पास थे। निम्नलिखित में से कौन मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है? विशाल स्नानागार, विशाल अन्नागार, सभा भवन या इनमें से कोई नहीं? तो मोहनजोदड़ो की सबसे बड़ी इमारत कौन सी मानी जाती है? सो विशाल स्नानागार, ठीक है, द ग्रेट बाथ। हड़प्पाकालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के लिए कौन सी सी पद्धति अपनाई थी? कमल पुष्प की आकृति का, गोलाकार आकृति में, ग्रिड पद्धति में या त्रिभुजाकार आकृति में? तो देखिए थे हम लोग ग्रिड पद्धति को अपनाया गया था, ठीक है, तो C is the right answer. अब सूची एक को सूची दो से मिलाना है, यहाँ प्राचीन स्थल दिए गए हैं सूची वन में और ये पुरातत्वीय अवशेष की कहाँ से क्या मिला, ठीक है। तो फिफ्टी थ्री का आंसर है ऑप्शन बी, ठीक है। तो यानी कि लोथल से क्या मिला? लोथल से मिला डॉकयार्ड, ठीक है, लोथल से मिला डॉकयार्ड यानी ऑप्शन टू। कालीबंगन से क्या मिला? कालीबंगन से मिला जुता हुआ खेत का साक्ष्य, ठीक है, कालीबंगन से मिला, ये है कालीबंगन, ये जुता हुआ खेत का साक्ष्य मिलता है कालीबंगन से, ठीक है। धौलावीरा से क्या मिला? धौलावीरा से मिला हड़प्पाई लिपि के बड़े आकार के दस चिन्ह वाला एक शिलालेख, तो धौलावीरा में शिलालेख मिला, ठीक है। और बना बनवाली, बनवाली में क्या मिला? पक्की मिट्टी की बनी हुई हल की प्रकृति, ठीक है, तो ये मिला बनवाली से। ओके, तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। स्वतंत्रतोत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई थी? गुजरात, राजस्थान, पंजाब और हरियाणा या उत्तर पश्चिमी उत्तर प्रदेश? तो एक सेकेंड, तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फोर, ओके, निम्नलिखित पशुओं में से किस एक का हड़प्पा सभ्यता में पाई मुहरों और टेराकोटा कलाकृतियों में निरूपण या अंकन नहीं हुआ था? तो जो मुहर था तो उसमें बहुत सारे जानवर भी हुआ करते थे, तो इसमें पूछा जा रहा है किसका अंकन नहीं था, उसमें से कौन प्रेजेंट नहीं था। शेर, हाथी, गैंडा या बाघ। तो हाथी तो देखे थे था, गैंडा था, बाघ था, तो शेर का अंकन नहीं था। So A is right answer. हड़प्पावासी किस धातु से परिचित नहीं थे? सोना एवं चांदी, तांबा एवं कांसा, टीना एवं सीसा और लोहा। तो सोना चांदी के तो ज्वेलरी बनाए जाते थे, तांबा और कांसा क्योंकि ब्रॉन्ज युग में ही आता है, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी, यानी कि आयरन से परिचित नहीं थे। निम्नलिखित में से किस स्थल से युगल समाधान या द्विस्व संस्कार यानी डबल ब्यूरियल का प्रमाण मिला है? कुंतासी, धौलावीरा, लोथल या कालीबंगन। तो डबल ब्यूरियल मतलब यहाँ पे ये बोला जा रहा है कि जब एक किसी फैमिली में एक का शव जहाँ गाड़ देते थे, फिर जब अगर दूसरे बार किसी फैमिली की मृत्यु होती थी तो वहीं पे गाड़ दिया जाता था, ठीक है। तो उसी को डबल ब्यूरियल बोला जा रहा है। तो इसका साक्ष्य मिला है लोथल से, यानी कि लोथल जो कि गुजरात में है, वहाँ पे डबल ब्यूरियल सिस्टम था। कपास का उत्पादन सर्वप्रथम सिंधु क्षेत्र में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान के लोग किस नाम से पुकारते थे? तो इसका सही उत्तर है सिंडोन, ठीक है। तो ग्रीक या यूनान में कॉटन को क्या बोला जाता था? सिंडोन बोला जाता था। हड़प्पा के काल का तांबे का रथ किस स्थान से प्राप्त हुआ? तो क्या पूछा जा रहा है, ठीक है, तांबे का रथ कहाँ से प्राप्त हुआ हड़प्पा काल में? कुनाल, राखीगढ़ी, दायमाबाद, बनावली या रोपड़। तो कहाँ से प्राप्त हुआ? दायमाबाद। दायमाबाद यानी प्रेजेंट टाइम महाराष्ट्र। ओके, हड़प्पावासी किन किन धातुओं का आयात करते थे? चांदी का, टीन का, सोना का। तो ये सभी चीज़ों का आयात करते थे, ठीक है। तो ए इज़ राइट आंसर, यानी कि किन किन धातुओं का आयात करते थे? सोना चांदी का तो ज्वेलरी भी बनाते थे, टीन के भी होते थे, तो इसीलिए तीनों सही है। हड़प्पावासी लाजवर्त लापिस लाजुली भवन निर्माण की सामग्री का आयात कहाँ से करते थे? लापिस लाजुली भवन निर्माण की एक सामग्री है, तो उसका आयात कहाँ से करते थे? हिंदू कुश क्षेत्र के बंदखुशा से, ईरान से, दक्षिण भारत से या बलूचिस्तान से? तो हिंदकुश क्षेत्र के बंदखुशा से करते थे। ओके, अफगानिस्तान स्थित सिंधु सभ्यता से संबंधित स्थल है, तो अफगानिस्तान में कौन सा स्थान है जो सिंधु सभ्यता से संबंधित है, ये पूछा जा रहा है। मुंडीकाक, सुर, सुतो, सुरतोगोई या फिर ए एंड बी दोनों या फिर D Harappa. So C is the right answer, यानी मुंडीकाक और सुरतोगोई जो दोनों है ये अफगानिस्तान में है प्रेजेंट टाइम में, और यहाँ पे क्या मिले? सिंधु सभ्यता से, से संबंधित स्थान है वो। कौन कौन से नगर सिंधु सभ्यता के बंदरगाह थे? ठीक है, तो क्वेश्चन अच्छे से पढ़िए, सभ्यता के बंदरगाह थे ये, बंदरगाह नगर थे ये पूछा जा रहा है। लोथल एवं सुध कांगडोर, अलादीनो एवं बालाकोट, कुंतासी या इनमें से सभी। So D is right answer. इनमें से जो भी है ऊपर में 62 ऑप्शन में, ये सभी क्या थे? बंदरगाह नगर थे। लोथल और एवं सुध कांगेडोर, अलादीनो एवं बालाकोट, कुंतासी, ये सभी क्या थे? बंदरगाह नगर थे।
मोहनजोदड़ो से प्राप्त पशुपति शिव या आदि शिव मुहर में किन किन जानवरों का अंकन हुआ? ठीक है, तो जो पशुपति शिव थे उनके आसपास मुहर में जो भी जानवर का अंकन किया गया था तो वे कौन कौन थे? व्याघ्र एवं हाथी, गैंडा एवं भैंस, हिरन या इनमें से सभी? तो इनमें से सभी का अंकन किया गया था। ठीक है, किस किस हड़प्पाकालीन स्थल से नृत्य मुद्रा वाली स्त्री स्त्री का कांस्य मूर्ति प्राप्त हुई है? मोहनजोदड़ो से, कालीबंगा से, हड़प्पा से या बनावली से? तो मोहनजोदड़ो से क्या प्राप्त हुआ? नृत्य मुद्रा वाली स्त्री का कांस्य मूर्ति यानी ब्रॉन्ज की मूर्ति डांसिंग वुमेन का मिला। किस हड़प्पाकालीन स्थल से पुजारी की प्रस्तर मूर्ति प्राप्त हुई? हड़प्पा से, मोहनजोदड़ो से, लोथल से या रंगपुर से? तो कहाँ से मिली? मोहनजोदड़ो से। ठीक है, तो मोहनजोदड़ो में ही डांसिंग वुमेन मिली और दूसरा पुजारी की प्रस्तर मूर्ति भी मोहनजोदड़ो से ही मिली। किस सिंधुकालीन स्थल से एक ईंट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पंजों के निशान मिले हैं? ठीक है, हड़प्पा से, मोहनजोदड़ो से, चन्हुदड़ो से या लोथल से? तो कहाँ से मिला? तो चन्हुदड़ो से। चन्हुदड़ो कहाँ है? पाकिस्तान में। ठीक है, किस हड़प्पाकालीन स्थल से प्राप्त जार पर चोंच में मछली दबाए चिड़िया एवं पेड़ के नीचे खड़ी लोमड़ी का चित्रांकन मिलता है, जो पंचतंत्र के लोमड़ी की कहानी के सादृश्य है? तो कहाँ से मिलता है? तो लोथल से। ठीक है, तो लोथल में ही चोंच में मछली दबाए चिड़िया एवं लोमड़ी का चित्रण मिलता है। तो हम लोग चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। स्वायत्तर भारत में सबसे अधिक संख्या में हड़प्पा युगीन स्थलों की खोज किस प्रांत में हुई? गुजरात में, राजस्थान में, पंजाब और हरियाणा या उत्तर पश्चिमी में? तो कहाँ पे? गुजरात में, यानी कि गुजरात में सबसे अधिक हड़प्पा युगीन स्थल मिले हैं। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सी फसल हड़प्पाकालीन लोगों का मुख्य खाद्यान्न नहीं थी? जौ, दाल, चावल या गेहूं? तो कौन सी नहीं थी? तो चावल। हम लोग देखे थे कि गेहूं, दाल, जौ ये सभी अधिक मात्रा में उगाए गए, पर चावल के जो साक्ष्य है वो बहुत कुछ ही जगहों पे मिले हैं। ठीक है, इसलिए ये मुख्य खाद्यान्न नहीं थी। अब कथन बोलना है कि कौन सा कथन सही है। कथन ए बोल रहा है हड़प्पा तथा मोहनजोदड़ो अब विलुप्त हो गए हैं। कथन बी वे उत्खनन के दौरान प्रकट हुए हैं। तो ये तो दोनों ही सही है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर कौन सा है? तो ऑप्शन ए, यानी ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण भी है। सिंधु घाटी सभ्यता के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यह प्रमुखतः लौकिक सभ्यता थी तथा उसमें धार्मिक तत्व यद्यपि उपस्थित था, वर्चस्वशाली नहीं था। उस काल में भारत में कपास से वस्त्र बनाए जाते थे। 71 का भी दोनों ही सही है। ठीक है, ये कैसा था? तो लौकिक सभ्यता थी जहाँ पे धार्मिक तत्व था पर वर्चस्वशाली नहीं था, और ये कपास तो यहाँ उगाए जाते थे क्योंकि कपास की खेती हड़प्पा सभ्यता से ही शुरू होती है। अब सूची एक को सूची दो से मिलाना है। यहाँ पे हड़प्पा स्थल दिए हुए हैं और ये स्थिति दी है कि कहाँ है। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी। ठीक, कैसे? तो ए यानी कि मांदा, मांदा जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक है, ये हो गया मांदा, जम्मू एंड कश्मीर में है मांदा। ठीक है, बी का फोर यानी दायमाबाद कहाँ है? महाराष्ट्र में है दायमाबाद। ठीक है, अब है कालीबंगा, कालीबंगा कहाँ है? राजस्थान में है कालीबंगा। और राखीगढ़ी कहाँ है? तो हरियाणा में। ठीक है, तो जो भी प्लेसेस वाले जितने भी क्वेश्चन है ना, आप उसको मैप से एक बार अच्छे से देख के याद करना, तब वो ना ज़्यादा टाइम तक आपके याद में रहेगा। नहीं तो वरना क्या होगा कि आप कंफ्यूज कर जाओगे जब क्वेश्चन देखोगे तो। ठीक है, तो मैप को अच्छे से देख के याद करना। सेवेंटी थ्री, हड़प्पा हड़प्पाकालीन स्थलों में से अभी तक किस धातु की प्राप्ति नहीं हुई है? तांबा, स्वर्ण, चांदी या लोहा? तो किसकी प्राप्ति नहीं हुई? ये क्वेश्चन तो रिपीटेड भी है, लोहा की नहीं हुई। ठीक है, बाकी तो सब यूज़ में था। किस पशु के अवशेष सिंधु घाटी सभ्यता में प्राप्त नहीं हुए हैं? शेर, घोड़ा, गाय या हाथी, किसके नहीं हुए थे? तो शेर के नहीं हुए थे। तो A is the right answer. Question number seventy five, Chanhudaro के उत्खनन का निर्देशन किया था जे एच मैके ने, सर जॉन मार्शल ने, आर ई एम व्हीलर ने, सर ऑरल स्टीन ने। So A is right answer. Okay, J H Mackay. Question number seventy six यानी कि लास्ट क्वेश्चन, सिंधु घाटी हड़प्पा के लिए मेसोपोटामियाई रिकॉर्डों में निम्नलिखित में से किस शब्द का प्रयोग किया गया था? तो दिल दिलमुन, मेलुहा, मेगन या फैलका? तो मेलुहा। ठीक है, तो क्वेश्चन अच्छे से समझिए। सिंधु घाटी हड़प्पा के लिए मेसोपोटामिया में जो रिकॉर्ड्स लिखा गया है उसमें हड़प्पा के लिए कौन सा मेलुहा वर्ड यूज़ किया गया है। सो, HARAPPA SANSKRITI का जो भी lucent से ऑब्जेक्टिव था वो डिस्कस ख़त्म हो गया। कल हम लोग वैदिक संस्कृति के बारे में देखेंगे, पहले उसके बारे में कुछ डिस्कस करेंगे, उसके बाद आगे अप्रोच करेंगे। ठीक है, तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट बिल्कुल भी करें, करना ना भूलें। And thank you for watching.